नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं। आज आप लोगों को बताने जा रहा हूं वक्री ग्रहों के बारे में। जन्म कुंडली का जब आप अध्ययन करेंगे और उसके फल कथन की तरफ जाएंगे तो वक्री ग्रहों के प्रभाव को जानना अत्यंत आवश्यक है। वक्र का अर्थ क्या होता है? वक्र का अर्थ होता है टेढ़ा मेढ़ा। ज्योतिष शास्त्र वक्र का अर्थ लेता है उल्टा। अब देखा जाए तो सूर्य और चंद्रमा, आप सभी जानते हैं कि सूर्य और चंद्रमा कभी वक्री नहीं होते, ये सदैव मार्गी रहते हैं। राहु और केतु ये सदैव, इनका जो भ्रमण है ये वक्री है, ये वक्र ही हैं, ये मार्गी नहीं होते। और मंगल से लेकर के शनि पर्यंत ये जो पांच ग्रह हैं ये सदैव मार्गी और वक्री होते रहते हैं। अब ये मार्गी और वक्री होना है क्या, इसी को जानना है, क्योंकि जब तक हम इसको नहीं जानेंगे इसके फल कथन को हम फल कथन करते समय इसको नहीं समझ सकेंगे। प्रिय दर्शकों, सबसे पहले ये जान लीजिए कि कोई भी ग्रह सूर्य से लेकर के शनि पर्यंत ये वक्री नहीं होते, ये सदैव मार्गी ही रहते हैं। लेकिन हमें ऐसा आभास होता है, हमें ऐसी प्रतीति होती है कि ये वक्र हो गए हैं, यानी उल्टा चलने लगे हैं। ये केवल आभास है। अब सबसे पहले जानिए कि सूर्य वक्री क्यों नहीं होते। क्यों नहीं होते इसको ऐसे समझिए कि जो केंद्र में है, सूर्य की परिक्रमा सभी कर रहे हैं, तो सूर्य केंद्र में है और उसकी परिक्रमा सभी अपनी धुरी पर करने के कारण वो एक जगह अपने ही चक, अपनी धुरी पर वो घूम रहा है, लेकिन बाकी सब उसके चक्कर लगा रहे हैं। तो सूर्य केंद्र में होने के कारण वो कभी हमें वक्री होता दिखाई नहीं पड़ता, ऐसा आभास ही नहीं होता। सो सूर्य हमेशा मार्गी रहता है। चंद्रमा की यदि बात करूं तो पृथ्वी के बहुत करीब है, उसकी गति बहुत तीव्र है और इस कारण वो कभी ऐसा प्रतीत नहीं होता कि वो वक्री हो रहा है। वो सदैव अपने पथ पर पृथ्वी के सापेक्ष चलेगा और चलते चलते भ्रमण करते करते वो पृथ्वी के करीब तीव्रता से पार हो रहा है, इसीलिए वो भी कभी हमें वक्री होता प्रतीत नहीं होता। इसका एक बड़ा सरल सा उदाहरण आपको शास्त्रकारों ने दिया है, मैं आपको बताता हूं। रेलगाड़ी, ट्रेन में हम सभी यात्रा करते हैं। अब जरा देखिए, ट्रेन में यदि आप बैठे हो, आपकी आपकी जो गाड़ी है वो तेजी से जा रही है, लेकिन बगल वाली पटरी पर, थोड़ी दूरी पर जो एक पटरी है उस पर एक और ट्रेन आती है। अगर वो ट्रेन आपके ट्रेन की गति की बराबरी कर दे तो थोड़ी देर के लिए, कई बार ऐसा होता है कि वो जो पीछे से ट्रेन आई है उसकी गति बहुत तीव्र है और आपके ट्रेन के वो बराबरी पर चलने लगे, तो ऐसा महसूस होता है ट्रेन रुका हुआ है, दोनों के दोनों ट्रेन रुके हुए हैं।
लेकिन वहीं यदि आपका ट्रेन तेजी से निकलने लगे, आप उस बगल वाली ट्रेन की गति थोड़ी न्यून हो या आपके ट्रेन की गति थोड़ी तीव्र हो, तो उस अवस्था में वो पीछे की तरफ भागने लगता है। ऐसा प्रतीत होता है कि वो पीछे की तरफ जाने लगा, ऐसा हो नहीं रहा है। हो क्या रहा है? वो भी अपनी पटरी पर सीधा जा रहा है। बड़ी सरलता से समझिएगा, इतना सरल है कि यहां भ्रम पालने की आवश्यकता ही नहीं है। वो ट्रेन बिल्कुल सीधी अपनी दिशा में आगे की तरफ बढ़ रही है, लेकिन हमारे ट्रेन की जो गति है वो थोड़ी तीव्र हो गई, तो हमें क्या प्रतीत हो रहा है कि वो वाला ट्रेन यानी बगल वाली पटरी पर चल रहा ट्रेन पीछे की तरफ भाग रहा है, उल्टा हो गया, ऐसा महसूस होता है। हुआ क्या है, वो भी आप अपनी धुरी पर यानी अपनी पटरी पर तीव्रता से आगे की तरफ बढ़ रहा है। तो ये आपने जाना कि वक्री और मार्गी का अभिप्राय क्या है। ये आभास है, ऋषियों ने या उन ज्योतिर्विदों ने जो ज्योतिष के गणना कर, इनकी गणना, ग्रह नक्षत्रों की जो गणना कर रहे थे, उन्होंने पाया कि ये ऐसा प्रतीत हो रहा है, क्योंकि सभी भ्रमण कर रहे हैं तो ऐसी प्रतीति हुई, इसीलिए वर, वक्री और मार्गी की बात कहेगी। अन्यथा सभी के सभी ग्रह सूर्य से लेकर के शनि पर्यंत ये मार्गी ही रहते हैं, वक्री नहीं होते। लेकिन चूंकि यहां पर बात आभास की हो रही थी और आभास के चलते, उसकी प्रतीति के चलते जनमानस पर उसका प्रभाव होने लगा या प्रभाव हो रहा है। अब इसको समझने के लिए आप अपनी जन्म कुंडली को खोलिए। एक सरल सा उदाहरण, सबसे शुभ ग्रह हम देवगुरु बृहस्पति का लेंगे और सबसे पापग्रह शनि का लेंगे, क्योंकि राहु और केतु तो सदैव वक्री ही रहते हैं। अतः जो मार्गी और वक्री हो रहे हैं उनमें सबसे अधिक शनि और सबसे ज्यादा शुभ देवगुरु बृहस्पति, हम इनका प्रभाव लेंगे। एक उदाहरण से देखिए, एक जन्म कुंडली मैंने आप सबके सम्मुख ली हुई है। ये एक प्रोफेसर की जन्म कुंडली है, धनु लग्न की इनकी कुंडली है। यहां पर मंगल को देखिए, मंगल है कौन? पापग्रह है, क्रूर है, लेकिन कहां पर बैठा है? तो गुरु के घर में। अब यहां एक बात जानने की आवश्यकता है कि प्रतीति में जो प्रभाव आ रहा है वो किस प्रकार का आ रहा है। जो ग्रह शुभ है उसकी शुभता में वृद्धि, ध्यान से समझिएगा इस चीज को, जो ग्रह शुभ है उसके शुभता में वृद्धि, जो ग्रह पाप है उसके पाप प्रभाव में वृद्धि। लेकिन कहां? जब वो उच्च का हो रहा है और नीच का हो रहा है, तब वहां पर उसके प्रभाव में विशेष अंतर देखने को मिलता है। उदाहरण, इस सामान्यतया देखा जाए तो मंगल को मैंने जैसा कहा कि यह पापग्रह है, इस जन्मांक चक्र में मंगल फल दे रहा है ज्ञान भाव का और व्यय भाव का। बैठा है कुंडली के चतुर्थ स्थान में अपने अतिमित्र गुरु के घर में।
दृष्टि डाल रहा है कहां पर? तो कुंडली के दसम भाव पर, जहां वो दिग्बली होता है वहां पर पहले से सूर्य उपस्थित मंगल की दृष्टि ने दसम भाव पर जहां वो दिग्बली होता है, जातक को कई बार जातक के स्वभाव में कैसा उदाहरण आया, यहां ध्यान से समझिए। जातक चूंकि दसम भाव में सूर्य बैठ करके यहां पर दिग्बली हैं, जातक अत्यंत पराक्रमी, क्योंकि सूर्य भी पराक्रम के कारण है, लेकिन मंगल जो पूर्ण पराक्रम का ही कारण माना गया है, जातक के पराक्रम में कभी खूब वृद्धि हो जाती है। चूंकि धनु लग्न क्या साइन कहता है, इस साइन को समझिए, मैं इस कुंडली पर समझाता हूं, फिर बाकी को भी आपको समझा देता हूं। ये साइन क्या कहता है, अगर धनु का आप साइन देखेंगे तो पाएंगे कि एक ऐसा पुरुष जो आधा घोड़ा और आधा मनुष्य है, अगर आप घोड़े पर बैठें और घोड़े को दौड़ाएं तो हो सकता है घोड़ा कहीं अड़ जाए, हो सकता है घोड़े का मन कभी ना कह दे, लेकिन यदि आधा घोड़ा और आधा मनुष्य, यानी कि संचालन घोड़े का कौन कर रहा है? मनुष्य, उस अवस्था में वो अपने लक्ष्य के प्रति सदैव भागता रहेगा। यहां पर जातक की कुंडली में मंगल क्या प्रभाव दे रहा है? कभी जातक का पराक्रम अत्यंत तीव्र, क्योंकि वो वक्री है और अपने मित्र के घर में बैठा है, यहां नीच और उच्च का नहीं हो रहा है, अतः उसका प्रभाव जो है सामान्य रहा, बहुत अधिक प्रभाव नहीं दिया, बहुत न्यून प्रभाव नहीं दिया। यहां पर जातक को मंगल ने पराक्रम तो दिया, लेकिन एक सामान्य, यही प्रभाव अगर मैं उच्च और नीच पर घटाऊं तो बिल्कुल अलग देखने को मिलता है। कैसे? मान लीजिए ये जन्म कुंडली जहां पर मैंने धनु लग्न की बना रखी है, ये वृश्चिक लग्न की कुंडली बन जाती है। अब वृश्चिक लग्न की कुंडली में वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन, यहां पर पंचम स्थान के मालिक गुरु बनते हैं। गुरु कौन है? तो गुरु है संतान के कारक। अब वृश्चिक लग्न की कुंडली में गुरु तृतीय भाव में बैठ गए तो तृतीय भाव पराक्रम का घर हुआ। यहां पर गुरु वृश्चिक, धन और मकर, मकर राशि में गुरु नीच के होते हैं, नीच का घर है गुरु का मकर राशि। अब जातक की कुंडली में, जिसकी वृश्चिक लग्न की कुंडली का मैं उदाहरण आपको दे रहा हूं, यहां पर गुरु प्रभाव संतान के घर का दे रहे हैं, क्योंकि संतानेश बनते हैं, नीच का होकर के बैठे हैं और वक्री हैं। तो वक्री होने के कारण और नीच का होने के कारण, चूंकि संतानेश और संतान के कारक नीच के होने के कारण जातक को संतति नहीं होनी चाहिए। ये सामान्य, मैं पुनः कहूंगा कि इसमें जब आप ज्योतिष में और अधिक आगे बढ़ेंगे तो यहां कई सारी बातें हैं। संतान भाव पर कितने ग्रहों की दृष्टि है, संतति भाव किससे प्रभावित है, शुक्र कैसा है जातक का, या जिस जात, जातक की पत्नी का संतान भाव कैसा है, इन सारे चीजों का विचार होगा। लेकिन यदि सामान्य दृष्टिकोण से देखें तो हम पाएंगे कि गुरु यहां पर पहले तो संतानेश नीच का हो गए तो जातक को संतति प्राप्त नहीं होनी चाहिए, लेकिन इस जातक के जीवन काल में बहुपुत्र योग हुआ, जातक को कई संततियां हुई। क्यों? क्योंकि नीच के घर में बैठा वक्री गुरु नीच के घर में बैठा वक्री गुरु उच्च के जैसा प्रभाव देने लगा। पुनः समझिएगा, चूंकि यहां पर प्रतीति हो रही है और प्रतीति का फल मिल रहा है कि वो नीच के घर में बैठने के बाद उच्च के समान फल देने लगा और जातक को बहुपुत्र लाभ कराया। वहीं इसी कुंडली में संतानेश गुरु अगर आप देखें तो यहां पर कर्क राशि हो जाएगी। कर्क राशि होने के चलते कर्क राशि में गुरु उच्च के होंगे और उच्च के गुरु यदि वक्री हो जाते हैं, पुनः मैं पुनः समझाना चाहूंगा, बार-बार समझाना चाहूंगा कि मैं एक उदाहरण दे रहा हूं। संतान होने के संदर्भ में कई सारी बातें लागू होती हैं। केवल हां, गुरु को कारक माना गया है, प्रत्येक भाव, प्रत्येक भाव से संबंधित विषय और उसके कारक ग्रह पर विचार किया जाता है। तो जैसे इसी वृश्चिक लग्न की कुंडली में गुरु नवम भाव में बैठ करके संतान भाव पर अपनी दृष्टि डाल रहे हैं, नौवीं दृष्टि डाल रहे हैं, उच्च का होकर के वक्री हैं और जातक को संतति नहीं प्राप्त हुई अथवा संतति का सुख उसको नहीं मिला। क्यों? क्योंकि यहां पर बैठे गुरु अपना जो प्रभाव देने लगे वो उच्च के घर में होने के बावजूद नीच का प्रभाव देने लगे। अब ध्यान से देखिए, ग्रह के स्वभाव में कोई परिवर्तन नहीं आया वक्री होने से, बड़ी गंभीरता से समझिए। वो जब उस स्थान पर पहुंचा, कहां पर? तो उच्च और नीच। मैंने ग्रहों के प्रभाव के बारे में बताया था, तो क्या बताया था कि पॉइंट सबसे ज्यादा किसको दिया? 5 अंक दिया था उच्च के ग्रह के, यानी कि अधिकतम अगर अंक दिया जाए तो 35 अंक हमने दिया था। मैं 5 कहा या 35 मान लीजिए, 35 या 5 उच्च के ग्रह को, यानी कि उच्च के ग्रह को सर्वाधिक अंक दिया जाता है। तो ग्रहों के प्रभाव में जो बदलाव आ रहा है वो कहां आ रहा है? तो उच्च और नीच के घर में। अब आपकी कुंडली को यदि खोलिए और वहां पर आपकी कुंडली में शनि को ले लीजिए, शनि यदि कुंडली में नीच का होकर के बैठे हैं, वक्री हैं, तो सबसे पहले देखिए वो कहां का प्रभाव दे रहे हैं। निश्चित रूप से वो शनि आपके जीवन काल में जब उनकी दशा, अंतरदशा, प्रत्यंतर दशा आएगी या और किसी ग्रह के अंतर प्रत्यंतर में आएंगे तो वो श्रेष्ठ लाभ देंगे, क्योंकि वो वक्र होने के कारण उनका स्वभाव नहीं बदला। गुरु शनि पापग्रह है, वो पापग्रह ही रहेंगे, लेकिन उनका प्रभाव बदल गया, क्योंकि वो प्रभाव कहां से दे रहे हैं? तो वो नीच के घर में है, वक्र है, यानी हमें प्रतीत कैसी हो रही है? उल्टा की। तो उल्टा का प्रतीत क्या? उच्च के जगह पर हो, नीच के जगह पर होने के चलते वो प्रतीति उच्च की ले रहे हैं। न तो वो उच्च हैं, न वो शुभ ग्रह हो गए हैं, वो जो हैं वही हैं, लेकिन उनका प्रभाव जनमानस पर, यह बड़ी गंभीरता से समझने वाला विषय है। और मैं पुनः कहूंगा कि आज ये विषय समाप्त नहीं हुआ, बस आप इस पर थोड़ा मंथन करिए। आज आपको इतना बता दे रहा हूं, पुनः इस विषय पर और बृहत रूप से आपको समझाऊंगा कि ये कैसे प्रभाव दे रहे हैं। यानी शनि नीच के घर में होने के चलते उच्च नहीं हो गए, पाप ग्रह से शुभ ग्रह नहीं हो गए, फिर उनके प्रभाव में बदलाव आया। कैसा बदलाव? स्थान पर जाने के चलते, यानी नीच के घर में गए और वक्री हैं और प्रतीति कैसी दे रहे हैं, तो उल्टा की। तो वक्री और नीच, नीच के प्रति उल्टा अगर हम करें तो उच्च होगा, सो वो ग्रह प्रभाव उच्च का दे रहा है, न कि वो उच्च का हुआ है। पुनः समझिएगा, जब न समझ में आए तो रेलगाड़ी के उदाहरण को लीजिए, आपको बड़ी सरलता से समझ में आ जाएगा। और मैं समझता हूं कि आज मैं समझा सका होऊंगा कि कोई भी ग्रह वक्री नहीं होता। राहु और केतु सदैव वक्री रहते हैं, बाकी के ये सात ग्रह सदैव मार्गी ही रहते हैं। हमें केवल प्रतीत ऐसा होता है कि वो वक्री हो रहे हैं। उदाहरण में मैंने दिया था रेलगाड़ी का, आप ध्यान से उसको समझ लीजिए, बड़ी सरलता से समझ में आ जाएगा। तो आशा करता हूं कि आज का जो विषय मैंने आपको समझाया वक्री और मार्गी का, पुनः अपनी कुंडली को खोल करके आप लोग देखिए, यदि वो नीच के घर में है तो वो प्रभाव उच्च के जैसा देगा, उच्च के घर में है तो उसके प्रभाव में अंतर आ जाएगा, वो कमजोर फल देने लगेगा, नीच के जैसा फल देने लगेगा। और अभी बाकी है, जैसे आज मैंने जो कुंडली खोल रखी थी मंगल पर, ये मंगल का प्रभाव भी बहुत बृहत रूप से होगा, क्योंकि सूर्य, शनि और गुरु के प्रभाव से ज्यादा कहीं अधिक प्रभाव मंगल, बुध और शुक्र, इन तीनों ग्रहों का हमारे ऊपर है। जब ये वक्री होते हैं तो इनका प्रभाव बहुत तेजी से अलग रूप में दिखाई पड़ने लगता है। इस विषय को मैं आगे आने वाले दिनों में और बृहत रूप से आपको समझाऊंगा, तब आप इस चीज को समझ सकेंगे कि मार्गी और वक्री है क्या। पुनः याद रखिएगा कि मार्गी और वक्री में ग्रह मार्गी ही होता है, लेकिन जब हमें प्रतीति ऐसी होती है तो उसे हम वक्री कहते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूं कि आज का विषय आप लोगों को समझ में आ गया होगा। पुनः इस विषय पर भविष्य में मैं और बृहद वीडियो, जब और ग्रहों के बारे में जन्म कुंडली को और गहराई से आप लोगों को समझा लूंगा, तब इसके बारे में बताऊंगा, क्योंकि कई सारे ऐसे लोग हैं जिनको आज अगर उस पॉइंट पर, उस बिंदु पर ले जाकर के मैं छोड़ूं तो उनको समझ में ही नहीं आएगा, तो मेरा सारा बताना व्यर्थ हो जाएगा। सो पहले मैं इतना समझा दिया कि मार्गी और वक्री को आप समझ लीजिए। जब मैं इसको और आगे लेकर के विषय को चलूंगा तब इसको और बृहत रूप से समझाऊंगा। तो इजाजत दीजिए, आज के लिए बस इतना ही। पुनः कल एक नए विषय के साथ आप सबके सम्मुख हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।